Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. So friends, इस वीडियो में आज हम करने जा रहे हैं percentage के कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, ये प्रैक्टिस क्वेश्चन जो आपके हैं ये आपको परफेक्ट बनाएंगे आपके JKSSB stock assistant, wildlife guard, veterinary pharmacist और सोशल फॉरेस्ट्री जैसे एग्जाम के लिए। अब मैं कुछ स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। चलिए देखिए, अगर आज हमारी कितनी है, आज ट्वेंटी सेकेंड आपका अप्रैल है, ओके, ट्वेंटी नाइन्थ को आपका एग्ज़ाम है, ट्वेंटी नाइन्थ मई को एग्ज़ाम है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप डेली का mathematics को एक से डेढ़ घंटा भी दे रहे हो तभी सफिशेंट है, सिर्फ प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए पहले की। दूसरी बात, आप रीजनिंग को भी अगर इतना टाइम देते हो, कहने का मतलब कि अगर आप फोर्टी मार्क्स को रीजनिंग और mathematics को दिन के दो से तीन घंटे भी दे रहे हो तो आपके लिए सफिशेंट है, क्योंकि आपने कंसेप्ट सीखे हुए हैं, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। आप कहीं भी यूट्यूब चैनल पे चले जाओ, प्रैक्टिस के तौर पे क्वेश्चन करो, गूगल पे सर्च करो, ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन करने हैं मुझे, percentage के क्वेश्चन करने हैं, ये चीज़ें सीखो। फिर आपको यूट्यूब चैनल आपको कोई Mock Test प्रोवाइड कर रहा है या फिर आपने कोई कहीं से परचेज़ किए हैं तो आप उन पे भी दे सकते हो इस चीज़ को। हम ये नहीं बोलेंगे कि आप मत कहीं से परचेज़ करो, आपको प्रैक्टिस करनी है तो ये जो चालीस नंबर है आपके प्रैक्टिस से आएंगे, ठीक है। अब उसके बाद आती है आपकी इंग्लिश। इंग्लिश जो आपकी है इस बार वो आपकी थर्टी मार्क्स की होने वाली है। रीडिंग कंप्रीहेंशन अच्छे से पढ़ लो, क्योंकि दस मार्क्स का तो इस बार डेफिनेटली आएगा ही आएगा, सात से दस नंबर का। और सिनोनियम सिंटोनियम्स के वर्ड पढ़ो अच्छे से। वोकैब टू फोर की एक ऐप आती है, उसको डाउनलोड कर लो, उसमें डेली आर्टिकल आता है, उसको पढ़ो थोड़ा बहुत और वर्ड मीनिंग थोड़े बहुत सीखो वहाँ से, तो कि आप ट्वेंटी फाइव तक अच्छा स्कोर कर सको इंग्लिश में, ठीक है। तो ऐसा तो है ही नहीं है कि एक सौ बीस नंबर का क्वेश्चन है, पेपर है तो एक सौ बीस ही कोई लेके आएगा, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, ठीक है, क्योंकि पेपर का जो लेवल है वो मॉडरेट रहेगा। तो चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन पे, और कुछ average के क्वेश्चन भी हमने रखे हुए हैं इसमें। तो चलिए आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आ चुका है, तो जल्दी से इसको बनाइएगा, देखते हैं इसका क्या आंसर बच्चे मार्क करते हैं। बनाओ ज़रा इसको। A number which can be increase by sixteen becomes one nine one four, the number is. बोलता है कि एक नंबर है सिक्सटी परसेंट, सॉरी एक नंबर है हंड्रेड परसेंट, ठीक है, उस नंबर को हमने इंक्रीज़ किया वन सिक्सटी परसेंट। कहने का मतलब वहाँ पे उसमें जो एडिशनल हमने किया सिक्सटीन परसेंट एडिशनल किया, ठीक है, सिक्सटीन परसेंट एडिशनल किया तो वो नंबर बन गया हमारा वन सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है कि जो हंड्रेड परसेंट जो एक्चुअल में नंबर था वो कितना होगा, ठीक है। तो ये जो वन सिक्सटी है ना, ये वन नाइन वन सिक्स है, सॉरी फोर है, ठीक है। किस तरह से इस क्वेश्चन को करोगे, क्या ट्रिक लगाओगे इसलिए, देखिए अगर ये बोल रहा है कि विच नंबर, तो आपको ये चीज़ आपके दिमाग में आ गई होगी कि ये 160 बोल रहा है तो 160 आपका नंबर है 1914। ओके, ऑप्शन में आपको दिए गए हैं ये, ये आपको 100 से 160 से बिलो जाना है तो नंबर डिक्रीज़ होगा ना, तो ऑप्शन आपका बी भी यहाँ पे नहीं बनेगा ना ही सी बनेगा, ऑप्शन आपका ए या फिर डी हो सकता है। ठीक है, तो क्वेश्चन को किस तरह से करना है, चलिए आप किस तरह से कर, आपने वीडियो को पास करो और इस क्वेश्चन को मार्क करो। ठीक है, मैं किस तरह से करूँगा ध्यान से देखिएगा। देखिए बोल रहा है कि वन सिक्सटी परसेंट, ठीक है, या तो इस क्वेश्चन को हम ऐसे भी कर सकते हैं, अगर one one sixty percent of x is equal to one nine one four, पुराना फार्मूला जो पार्ट वन में percentage के हमने पढ़ा था वही फार्मूला है ये। किस तरह से करोगे, one six divided by hundred into x is equal to one nine one four, तो ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी और इसको आपने इसके साथ काटना है। ठीक है, तो कितने टाइम कटेगा इस, इस तरह से भी आप कर सकते हो इस फार्मूले से। एक फार्मूला आपका और है, ठीक है, बोलता है कि एक्चुअल नंबर क्या है, एक्चुअल नंबर आपका हंड्रेड है। ठीक है, तो percentage कितनी बढ़ी है, सिक्सटीन, सिक्सटीन percentage बढ़ गई है, तो क्या होगा ये पच्चीस और फोर, सॉरी सिक्स आएगा यहाँ पे, six four, four by twenty four. अब ये कहाँ से आया, इस चीज़ के लिए ध्यान से यहाँ पे देखिएगा कितना नंबर बढ़ा। सबसे पहले मैं आपसे बात करूँगा सिक्सटीन percentage, नंबर कितना बढ़ाया गया है, sixteen percentage, sixteen upon hundred twenty five, sorry four point twenty four, twenty five, ये नंबर बढ़ा है। समझ आई बात कि ये नंबर बढ़ाया गया है, कितना इसमें से एडिशनल, यानी कि एक्चुअल हमें ट्वेंटी फाइव की वैल्यू निकालनी है, तो हमें फोर की वैल्यू, फोर इसमें इंक्रीज़ कर दिया गया। वैल्यू हमें किसकी दी गई है, ट्वेंटी नाइन की, ट्वेंटी नाइन यूनिट्स मान लो, ट्वेंटी नाइन यूनिट्स आपके one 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 nine one four के बराबर हैं, तो एक यूनिट कितने बराबर होगा, जो आएगा उसको अपने ट्वेंटी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना है, आप आंसर तक ईजिली पहुंच जाओगे। उड़ाओ इसको वन नाइन वन के साथ, किस तरह से उड़ेगा, तो जब आप इसको उड़ाओगे तो ये वन ट्वेंटी, अगर इसको डिवाइड करते हो आप वन नाइन, मैंने दो फार्मूले बताए आपको, ये ही वाला ट्वेंटी नाइन के साथ इसको उड़ाया जाए, किस तरह से करोगे, नाइन नाइन ज़ा ये हो जाएगा आपका fifty eight, nine twenty nine और ट्वेंटी नाइन फिफ्टी एट हो जाएगा। फिफ्टी एट अगर मैं ट्वेंटी नाइन को मल्टीप्लाई करूँ सिक्स के साथ तो कहाँ जाएगा मेरा हिसाब, Fifty four, five, one seventy four, one seventy four आया। इसमें अगर मैं ट्वेंटी नाइन ऐड करता हूँ तो थर्टीन और आपका ज़ीरो, ये आपका टू होता है, तो यानी कि सिक्स के साथ ये जाएगा आपका कितना, one seventy four. One seventy four, eleven में से फोर गया, इलेवन में से फोर गया आपका सेवन, सेवन और आपका ये एज it seventy four, ये सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स के साथ ये कटेगा। तो कहने का मतलब ये है कि एक यूनिट जो आपका बराबर है वो कितना है, सिक्सटी सिक्स के बराबर है। तो ट्वेंटी फाइव यूनिट्स किसके बराबर होंगे, इंटू सिक्सटी सिक्स कर लो इसको, इसके साथ मल्टीप्लाई, छः पाँच तीस, छः दूनी बारह और वन फिफ्टी, ठीक है। तो ये कितना आएगा, ज़ीरो और आपका फाइव और वन, इसको ऐड करो ज़ीरो फाइव सिक्स और वन, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी। तो राइट ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। उस तरह से भी कर सकते हो, कैलकुलेशन थोड़ी लेंथी हो जाएगी। ओके, इस क्वेश्चन को ध्यान से करिएगा, क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट लेवल का है। बोलता है कि if sixty percent of number is one twenty more than twenty percent of the number, then the twenty eight percent of the number is less than the thirteen one by three percent of the number, कितना उसे कम है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबसे पहले मैं ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा, मैं आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश करूँगा। बोलता है कोई सिक्सटी परसेंट नंबर है, ठीक है, सिक्सटी परसेंट नंबर कोई है, कोई है एक्स मान लो, तो वो किसी ट्वेंटी परसेंट के नंबर से कितना ज़्यादा है, ये भी एक्स टू मान लो उसको, वो इससे ज़्यादा है वन ट्वेंटी, कौन वाला, सिक्सटी वाला, ठीक है। तो यार इनके गैप की बात कर रहे हैं तो इनको माइनस कर दो फोर्टी परसेंट, यानी कि फोर्टी परसेंट इनका जो गैप है वो आपका वन ट्वेंटी है, ठीक है। वन ट्वेंटी का डिफरेंस बता रहा है, तो आप कर दो इसको डिवाइड इसके साथ, तो ये आपका ज़ीरो ज़ीरो कट जाएगा और वन वही आपका थ्री, तो यानी कि एक परसेंट आपकी इक्वल होगी तीन नंबर के, एक परसेंट आपकी होगी तीन नंबर के। आप इसको इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। एक नंबर आपकी कितनी होगी, यानी कि जो अब सिक्सटी परसेंट की बात कर रहे हैं तो छः या अठारह यानी कि एक सौ अस्सी नंबर है, तो ये कितना सिक्सटी, बीच का गैप देखो one twenty as it same है। कितने बच्चों को ये चीज़ यहाँ पे समझ आ चुकी है, बीच का गैप अभी भी वन ट्वेंटी है क्योंकि उसने बोला है कि sixty percent of number is one twenty more than the twenty percent of the number, then the twenty eight of the number आप इजीली पहुँच जाओगे क्योंकि मैंने एक percentage आपको बता दिया। आप बताता है कि ट्वेंटी एट परसेंट किसी नंबर का कितना होगा। देखिए अगर एक परसेंट तीन है तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, तीन सौ। अब बोला है कि twenty eight percent of the number, जो आपने नंबर निकाला उसका ट्वेंटी एट परसेंट कितना होगा, तो आप इसको किस तरह से करोगे, ट्वेंटी एट डिवाइडेड बाई कर दो, जहाँ तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि मैंने एक percentage की वैल्यू तीन है तो आप ऐसे भी कर सकते हो twenty eight into three eighty four आ जाएगा। कितने बच्चों को क्लियर है? अब बोलता है कि thirty three percent of the number, thirty three percent कि, किस नंबर की बात कर रहा है ये? थर्टी थ्री परसेंट आपकी नंबर की बात कर रहे हैं तीन सौ की, या फिर तीन की बात कर लो कि एक यूनिट बराबर तीन है तो थर्टी थ्री थ्री जाके करोगे तो आपका कितना हो जाएगा hundred, one by three, three one जा थ्री हंड्रेड। तो यानी कि आपसे बोल रहा है कि जो आपका ये ट्वेंटी एट परसेंट है ये इसे कितना लेस है, तो ये कितना इसे लेस है, ये आपका सिक्सटीन लेस है। यही था क्वेश्चन में और कुछ भी नहीं था। अब आपसे पूछ रहा है कि इन एग्जामिनेशन फोर्टी एट परसेंट जो कैंडिडेट है वो पास हैं साइंस में, फिफ्टी सिक्स परसेंट जो स्टूडेंट हैं वो फेल हैं mathematics में। अब बोलता है कि थर्टी टू फेल्ड हैं जो कि बोथ सब्जेक्ट में, दोनों में फेल हो चुके हैं। What percentage pass in the both subject, कितने परसेंट पास हुए हैं दोनों सब्जेक्ट में। सबसे पहले आपको इस तरह से ये चीज़ करनी होती है, ठीक है, ये चीज़ मैं आपको करवाऊँगा। ओके, बोल रहा है कि सबसे पहले फेल कितने हैं, दोनों सब्जेक्ट में फेल कितने हैं। ये मेरा मैथ है, ये मेरी साइंस है, थर्टी टू परसेंट इसमें पास हैं। थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको। बच्चों को साउंड का इशू बड़ा कम आता है कि सर आपकी वॉइस बड़ी स्लो है, तो देखिए मैं अब तो ठीक बोलता हूँ, बट आप हो सकता है थोड़ा माइक का इशू हो। थर्टी टू परसेंट कहने का मतलब कि टोटल स्टूडेंट कितने हैं, हंड्रेड हैं यार, मान लो नहीं दिए हमें, हंड्रेड हो सकते हैं, टू हंड्रेड हो सकते हैं, बट हमें percentage के अकॉर्डिंग चलना है। तो जब भी हमें percentage दी हो तो हमें टोटल percentage को हमें हंड्रेड अज्यूम करना पड़ता है नंबर को। ओके, थर्टी टू परसेंट ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि फेल हो चुके हैं साइंस में भी और मैथ में भी। तो बोलता है कि जो फिफ्टी सिक्स परसेंट स्टूडेंट है ना वो फेल है mathematics में, फिफ्टी सिक्स फेल हैं, तो टोटल यानी कि ये थर्टी टू वाले आपके साइंस पोर्शन में भी जा रहे हैं और थर्टी टू वाले आपके मैथ में भी इसमें इंक्लूड होंगे। तो यानी कि ये दोनों में फेल हैं, तो यार इसमें माइनस कर दो फोर और आपका टू, तो ट्वेंटी फोर आपका यहाँ पे आ जाता है। ट्वेंटी फोर percentage जो हैं वो आपके, ये आपके mathematics के हैं, ठीक है। ट्वेंटी फोर परसेंट ऐसे वो स्टूडेंट हैं जो सिर्फ mathematics में फेल हैं, याद रखना। वो फिफ्टी सिक्स परसेंट वो स्टूडेंट है जो मैथ में ही फेल हैं, वो मैथ में भी फेल हैं और उसमें भी फेल हैं। नहीं आई बात समझ, चलिए कोई बात नहीं। ट्वेंटी फोर आ गया यहाँ पे। अब बोलता है कि फोर्टी एट परसेंट यहाँ पे पास हैं, सॉरी थर्टी टू परसेंट फेल हैं दोनों सब्जेक्ट में। तो यार थर्टी टू निकाल दो इसमें से, कितना आएगा आपका, हंड्रेड में से निकाल लो थर्टी टू, एट और आपका सिक्सटी एट, यानी कि जो सिक्सटी एट परसेंट स्टूडेंट है ना वो पास हैं, वो पास स्टूडेंट है। अब यहाँ पे पास स्टूडेंट यहाँ पे बोला है फोर्टी एट परसेंट जो साइंस में है, तो सिक्सटी एट में से अगर आप फोर्टी एट को निकालते हो तो कितना आता है आपका ट्वेंटी, तो यानी कि ट्वेंटी परसेंट आपके इसमें भी फेल है, साइंस में भी आपका ट्वेंटी परसेंट फेल है। अब इनकी जो कैलकुलेशन है करो, ये सारे फेल वाले इकट्ठे हो जाएंगे, फोर्टी फोर और थर्टी टू आपके हो जाएंगे, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी, फोर्टी फोर और थर्टी टू आपके फोर सेवेंटी सिक्स, यानी कि सेवेंटी सिक्स वो स्टूडेंट हैं जो कि टोटल फेल हैं, टोटल फेल स्टूडेंट है सेवेंटी सिक्स परसेंटेज। और ये आपके हंड्रेड में से माइनस करोगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर, यानी कि ट्वेंटी फोर वो स्टूडेंट है जो दोनों सब्जेक्ट में पास हैं। यहाँ पे फेल पूछा होता तो सेवेंटी सिक्स आता, पर आंसर आपका ट्वेंटी सिक्स है। क्लियर है? ओके। देखिए मैं फिर से इस क्वेश्चन को समझाने की कोशिश करूँगा, मुझे लग रहा है बच्चों को नहीं समझ आया। देखिए बोल रहा है कि ये सर्कल मैंने बनाया आपका, थर्टी टू वो स्टूडेंट है जो कि दोनों सब्जेक्ट में फेल है हंड्रेड में से, ठीक है। फिर उसके बाद बोलता है कि mathematics में भी फेल है, mathematics में भी फेल है। अब मैं ट्वेंटी फोर किया क्योंकि ये सिर्फ मैंने जब उसने बोला फिफ्टी सिक्स परसेंट, यानी कि अब percentage को भूल जाओ, फोर फिफ्टी सिक्स वो स्टूडेंट है जो कि मैथ में फेल है, तो मैंने इनको दोनों की कैलकुलेशन की, वो मैथ में फेल है। ट्वेंटी फोर ऐसे स्टूडेंट हैं वो साइंस में फेल नहीं है, वो सिर्फ mathematics में फेल है। समझ आ रही है मेरी बात? वो ऐसे स्टूडेंट है जो सिर्फ में फेल है, यानी कि उसने बोला कि टोटल अगर हंड्रेड स्टूडेंट है, फेल कितने हो रहे हैं दोनों सब्जेक्ट में, तो वो आपके थर्टी टू, यानी कि सिक्सटी एट ऐसे बच्चे हैं जो कि, अ, उसमें से कुछ साइंस में फेल होंगे, उसमें से कुछ मैथ में फेल होंगे, ठीक है। सॉरी, हाँ, एक पास होगा एक पास है। थर्टी टू वो हैं जो कि दोनों में फेल हैं। अब इसमें फोर्टी एट निकाल दो तो यानी कि पीछे बचा आपका ट्वेंटी, तो ट्वेंटी ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि साइंस में पास नहीं है, तो यानी कि इनको आपने प्लस कर दिया तो आपका सेवेंटी सिक्स आ गया, सेवेंटी सिक्स percentage यानी कि जो दोनों में फेल है, ठीक है, दोनों में फेल। उसके बाद एक क्वेश्चन हो रहा था कि the income of A is twenty four more than the income of the B, by what percent is the income of B less than the income of A. ये वैसा ही क्वेश्चन आ गया जो वैसे करवाया। बोलता है कि ए की इनकम से ज़्यादा है, ए is twenty four, ए की इनकम ज़्यादा है कितनी, ट्वेंटी फोर percentage, यानी कि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ वन ट्वेंटी फोर percentage. बी की इनकम से ज़्यादा है, बी की इनकम कितनी थी हंड्रेड परसेंट, यानी कि इनकम ज़्यादा कितनी है ट्वेंटी फोर percentage. ये क्वेश्चन भी उसी हिसाब से करना है आपने, twenty four divided by twenty five, ठीक है, ये आ जाएगा आपका छः, चौबीस परसेंट ज़्यादा है। किस तरह से करोगे इसको? जल्दी से वीडियो को पास करो, आप अपना दिमाग लगाओ, मैं अपना दिमाग लगाऊंगा, ठीक है। आपको सिर्फ आंसर तक पहुंचना है, बाकी मेथड क्या लगा रहे हो ये आप पे डिपेंड करता है। देखिए जिसको नहीं समझ आ रही वो यहाँ पे ध्यान दे। उसने बोला कि ए की जो है ना वो ट्वेंटी फोर ज़्यादा है, किससे? बी से, ट्वेंटी फोर percentage. किस तरह से निकालते हो उसको? ट्वेंटी फोर बाई हंड्रेड, यानी कि छः बाई पच्चीस। ये चीज़ कितने बच्चों को समझ आई है भाई? मैंने चौबीस अपॉन हंड्रेड किया, हंड्रेड कहाँ से है? percentage का आता है, ठीक है। यानी कि जो बी है ना वो बेचारा शरीफ है, उसके मतलब कि इतने यूनिट्स की हमें इनकम निकालनी है। ध्यान से सुनिएगा। अब छः यूनिट ज़्यादा हैं किसके पास? ए के पास, तो टोटल उसके पास कितने होंगे? थर्टी वन। इसके पास कितने होंगे? ट्वेंटी फाइव। ज़्यादा कितने हुए? छः, ठीक है, छः परसेंट, यानी कि छः ज़्यादा हुए और छः, और टोटल कितने हुए? थर्टी वन, और कर दो हंड्रेड के साथ तो कितना आएगा? Six hundred divided by thirty one. तो कहाँ पे ऑप्शन आपकी ये percentage बन रही है, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। क्लियर है? ये क्वेश्चन भी उसी क्वेश्चन की तरह था, ज़्यादा कुछ खास नहीं है इसमें। What percentage of one twenty four is forty nine point six zero? क्या percentage है वन ट्वेंटी फोर की? फोर नाइन ज़ीरो सिक्स ज़ीरो। क्या percentage होगी इसकी? इसको कुछ नहीं करना है आपने, फोर नाइन बेसिक क्वेश्चन है, सिक्स ज़ीरो को मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड के साथ और डिवाइड कर देना वन टू फोर के साथ, जो आएगी वो होमवर्क में आपने ऑप्शन बताना है, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन है। अब बोलता है average age group of twenty man is thirty years, ये बेसिक क्वेश्चन है। फिफ्टी, देखिए आपको एज बेस्ड प्रॉब्लम है ना, वो आपको शायद चार से पाँच नंबर की पूछ ली जाए, ठीक है, तीन से चार पाँच हो सकता है। Twenty man is thirty years, क्योंकि average का क्वेश्चन आपको इसी की बेस्ड पे भी आ सकता है। A man fifty years old leave the group और while a woman join the group, average age decrease by one year. Average जो थी वो एक साल कम होगी। What is the age of the women? Women की एज यहाँ पे पूछी गई है। देखिए सबसे पहले आपने क्वेश्चन को समझना है। इस तरह से बड़े क्वेश्चन हमने किए हैं, ये बेसिक क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। देखिए age of group are twenty man, twenty man की ग्रुप का average कितना है? थर्टी है, तो सम कितना होगा? ये आपके ट्वेंटी मैन आ गए और इनके average कितनी है? थर्टी है, तो सम कितना आया? सिक्स ज़ीरो ज़ीरो। ये टोटल उनकी एज का सम है। ओके, अब बोलता है कि उस ग्रुप में से एक बंदा है जिसका एज है फिफ्टी ईयर्स, वो ग्रुप को लीव कर देता है, तो यानी कि ग्रुप को उसने लीव कर दिया, ग्रुप को लीव कर दिया और average जो हमारे पास एज आ गई वो आ गई आपकी फाइव हंड्रेड फिफ्टी, क्योंकि इसमें से एक चला गया ना तो ये आ गई आपकी, ठीक है। अब हम यहाँ पे इसको पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, नीचे चलिए। फिर बोलती है एक वूमेन यहाँ पे आगे उसको ज्वाइन कर गई, वूमेन ने उनको ज्वाइन कर लिया तो फिर से बंदे कितने हो गए, बीस हो गए। और बोलता है कि average decrease by one year, और यहाँ से एक average डिक्रीज़ होगी जिस जो average रहेगी आपकी ट्वेंटी नाइन। अब इसको इसको मल्टीप्लाई करोगे आपको कितना आएगा, फाइव एट ज़ीरो। जब आपने इनको किया फाइव एट ज़ीरो किया, अब पूछ रहा है कि जो अभी वुमेन आई उसकी एज कितनी थी, अब ये इससे कितना ज़्यादा है, तीस ज़्यादा है, तो एडिशनल बंदा कौन है, वुमेन है, तो उसकी एज कितनी आई, thirty. Simple question without any formula. Average of इनकी average बतानी है, इनका सम करके डिवाइड करना है, बाकी कुछ भी नहीं है। अब ये थोड़ा क्वेश्चन ट्रिकी है। देखिए आपको आठ नंबर दिए गए हैं, one two three four five six seven और एट। आपको कितना कौन कौन सा नंबर किस तरह से करना है, thirty six plus twenty eight plus forty three plus fifty six plus seventy four plus sixty five plus plus twelve plus x भी दिया है आपको, तो डिवाइड किया उसने एट के साथ, और जो आपका सम आ रहा है वो आ रहा है फोर्टी फाइव, यानी कि जो इनका average मीन आ रहा है वो आपका फोर्टी फाइव आ रहा है। आपसे पूछ रहा है कि इसकी वैल्यू क्या है, एक्स की वैल्यू क्या होगी, तभी आपका ये चीज़ निकलेगी, ठीक है। किस तरह से करोगे, देखिए सबसे पहले आपने क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, आप यहाँ तक इनको प्लस करो, यहाँ तक आपने प्लस किया कितना हुआ, इस क्वेश्चन को मैं करने का आपको एक अलग फार्मूला बता रहा हूँ। करो इसको प्लस छः और आठ, सिक्स और एट फोर्टीन, फोर्टीन और थ्री सेवनटीन, सेवनटीन और सिक्स आपके ट्वेंटी थ्री और four twenty seven, five thirty two और थर्टी फोर। फिर से कर लेते हैं, सेवन और four eleven six seventeen twenty eight twenty six thirty four, three carry six और टू एट, एट और फोर आपका सिक्सटीन और five twenty one twenty eight twenty eight और आपका thirty four thirty five, three five five zero, three five five zero. एक बार इसको फिर से कर लेते हैं, थोड़ा मुझे डाउट रह रहा है इस चीज़ में। इसको फिर से प्लस कीजिएगा, थर्टी सिक्स को प्लस करो ट्वेंटी एट के साथ, सिक्स और एट फोर्टीन, फोर्टीन सेवनटीन और सिक्स ट्वेंटी थ्री और फोर सेवन और फाइव आपका thirty two, thirty four, four, four और six ten, ten seventeen, seventeen और five twenty two, twenty two और four twenty six, twenty eight और थर्टी, ट्वेंटी एट और थ्री थर्टी वन, थर्टी वन ये आ रहा है हमारा। इसको डिवाइड करना है हमने सेवन के साथ। क्यों सर? क्योंकि मैंने एक्स को स्किप कर दिया, इसको मैंने स्किप कर दिया तो मेरा सेवन आया, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और फिर उसके बाद आया ट्वेंटी एट और आपका थ्री आया फोर, ठीक है। अब थर्टी फोर तो जाएगा नहीं, सेवन फाइव का तो फोर्टी फाइव, यानी कि अगर बोलता है कि सात नंबर की, सात नंबर की average फोर्टी फाइव है, एक एडिशनल नंबर ऐड किया गया तो average होगी फोर्टी, सॉरी फोर्टी, हाँ फोर्टी फाइव, सॉरी फोर्टी फोर होगी ये। इसमें कुछ दिक्कत आ रही है, ट्रिक नहीं लग रही, हम गलत कर रहे हैं इसको। सात नंबर का मैंने बोला सम कितना, average कितनी है, average हमें नहीं पता, average मैंने ऐसे लिख दिया। नंबर कितना था थ्री वन फोर, ठीक है, किसी नंबर का ये सम है। फिर बोलता है कि आठ नंबर की average हमें दी गई है, कितनी average है फोर्टी फाइव है, और बताइए नंबर क्या होगा, ठीक है, नंबर क्या होगा। इसको आप कीजिए मल्टीप्लाई, जो एडिशनल नंबर है वो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। फोर्टी फाइव और करो इसको एट के साथ, four three six zero, three six zero और आप इसको कर लो थ्री सिक्स ज़ीरो माइनस आपको थ्री वन फोर करना है। जो आपका additional number eighth number x यहाँ पे लगा है ना, वो उसकी वैल्यू आ जाएगी। टेन में से फोर गया सिक्स और फाइव में से वन गया फोर, तो फोर्टी सिक्स आपका आंसर बन जाएगा। आप किस तरह से कर रहे हो यहाँ पे डिपेंड करता है। तो हमने थोड़ा क्या किया कि average निकाल ली, हमें average नहीं निकालनी चाहिए क्योंकि average तक हम क्वेश्चन में नहीं पूछ सकते। ये वही हो गया जैसे एज्ड बेस्ड क्वेश्चन थे। Okay, average of thirty number is forty two, if fourteenth number is included the average become forty four, what is the fourteenth number. ये भी इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी नहीं करना है। थर्टी नंबर की average आपको दी गई है फोर्टी टू, ठीक है, अगर उसमें फोर्टीन्थ नंबर इंक्लूड किया जाता है तो average फोर्टी फोर बन जाती है। तो आपने इसमें फोर्टीन निकालनी है। ये वैसा ही क्वेश्चन है जो अभी हमने पीछे किया। फोर ट्वेंटी कर दो स्कोर और आपका हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स और आपका फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, छः और चार पाँच, पाँच सौ छियालीस इसका ये आ जाएगा। और इसको इसको करोगे फोर ट्वेंटी हो जाएगा और एक छब्बीस, एक सौ छब्बीस के साथ आपने फोर्टी टू को जोड़ना है, एट और eight six one, one six eight, one six eight को ऐड करो, एट आ गया, एट आ गया, फाइव एट। अब इसमें से इसको माइनस करो, कितना आता है आपका, तो शायद हमने गलत कर दिया है, Forty two zero four two ज़ा एट और सिक्सटी एट, एट और एट फाइव एट है, ठीक तो आ रहा है, टू आएगा। एक बार काट दो तो पूरा ही कट जाता है। कितना आया था हमारा फोर ट्वेंटी और आपका वन ट्वेंटी सिक्स, छः one twenty six four twenty four five, ठीक है, ये इनका आया था। फिर फोर्टीन के साथ फोर्टी फोर को करना था, हम आई थिंक फोर्टी टू को कर रहे थे, तो फोर फोर्टी हो जाएगा और ये आपका फोर्टीन फोर्टीन फोर हो जाएगा आपका eighteen eighteen one seventy six, six और सिक्स, सिक्स वन सिक्स, ठीक है, सिक्स वन सिक्स आ गया। तो कहने का मतलब कि तेरह नंबर की average थी फोर्टी टू और उनका सम आया four five four six. Fourteen number की average थी फोर्टी फोर और उनका सम आया सिक्स वन सिक्स। अब बोलता है कि जो एक नया नंबर एडिशनल हुआ है उसका नाम है फोर्टीन नंबर, उसका नंबर क्या है, वो एक्चुअल में नंबर क्या है, तो इसको इसको माइनस कर दो आप, सिक्स में से सिक्स किया ज़ीरो और इलेवन में से फोर गया आपका सेवेंटी, तो राइट ऑप्शन इज़ डी, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन निकालना है, बाकी कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा पजल हो जाता है बंदा निकालते टाइम, क्योंकि मैंने पहले के सॉल्व नहीं किए हैं ये। Average mark of fifty student in a class found be sixty four, ये क्वेश्चन आपने इसका आंसर मुझे खुद बताना है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछले वीडियो में भी करवाया था। दो क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क के लिए दे दिए हैं, इनका आंसर आप ज़रूर मार्क करें। उसके बाद ये लास्ट क्वेश्चन आता है, average of the squares number one to eleven, one से लेकर इलेवन तक जो भी स्क्वायर नंबर होते हैं उनको सम करो, फिर उनको डिवाइड करो, जो आएगा उसका निकालना है आपने। वो कौन कौन से होते हैं आपके, one plus four plus nine sixteen twenty four, eleven तक जितने नंबर उनको प्लस करके उनको डिवाइड करना है। ये तीन क्वेश्चन का आंसर आपने बताना है। फिर चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट वीडियो की तरफ, तो जिसमें हम कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन लेके आएंगे। आप, आपको लेक्चर नहीं देखना मत देखो, बट क्वेश्चन का फ़ायदा ज़रूर उठाओ इनका, ठीक है। फिर मेरे आंसर देखो, मैं आंसर क्या मार्क कर रहा हूँ। Okay, so okay guys, bye bye, take care.